हेलोडोप आर्मी तो केसे हैं आप लोग आए होफ साफ से लोग बढ़िया होंगे आपको डेली कॉंटेंट देने हो मतलब दो दिन तीन दिन में एक बार वीडियो आ जाए का ठीक है तो आज की वाली वीडियो में आपको कमाल की ट्रिक और टाइमिंग बताने वाला हूं लेटेस्ट ट्रिकेटी का इसको इसको करके कलो मुझे एक लिए मिला था कि यह रखेने का आप वीडियो को एंट तक देखो और इस वीडियो काम लोग जो लाइक एम रखते हैं वह हंड्रेड लाइक एम करवाते हैं कि नहीं ठीक है बट मुझे लगता है कि आप लोग सब्सक्राइब करें आपको क्रेट ओपन कर देना है तो आप लोग अच्छा आउट वगरा मिल जाएगे अभी यह तो हो गए ट्रिक की बात तो गाइस यह ट्रिक यूज करना अभी टाइमिंग क्या है और लॉजिक क्या है कि हमको आच्छा ही मिलेगा तो आई हम मैं आपक सब्सक्राइब करें तो आप लोग इंडिया टू यॉर कंट्री ट्रांसलेट करकर टाइमिंग पता कर लेना ठीक है तो यह होगा टाइमिंग की बात अभी लॉजिक क्या है मैं आपको बी बता देता हूं वाट इस दी लॉजिक बिहाइंड जीवन आपको अच्छा आउट नैट को जो ट्राफिक होते है वह लो होता है ठीक है और इससे आपका चांसेइस बढ़ जाता है मीठीक और लेजेंडरी आउटफिट परमनेंट मिलने का त्यूजुच आइए प्रिक बता दिया टाइमिंग की बीचे लोजिक बता दिया कि भाई किस तरिके से आपका जो करता है और मैटर करता है क्रेट ओपनिंग में और गूगल पर भी आप लोग सर्च खुद कर सकते हो अभी हम बात करते हैं तो भाई आपको मैं पूरूफ भी दिखा देता है क्योंकि मैंने आपको भी हर चीज बता दिया अभी बस लास्ट जो है वह पूरूफ रहे गया तो मैं आपको आई अपले पूरूफ दिखा देता हूं फिर आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा तो आप लोगों का पूरूफ ठीक है आपको देख पार मुझे तीन लेजेंडरी और एक मिथिक आउटफिट मिला और वह मिथिक आउटफिट का इमोड भी है तो मैंने सेम लए के टरिक यूज किया था और टाइमिंग भी यूज किया था ठीक मैं अबकब आपको चेखर यूज करें चकर में यूज करता ताउira करना किया ट्रींग में यूज नहीं कर रहा हूँ बटिए च्टिल वक करती है मेरे प्रेंडस अभी ben करते हैं मैं रात को यूज किया था मुझे एक एक एम का स्किन भी मिला था और एक आउट्विट मिला था ठीक है आप लोग को में रिकर्ण करने कि आप लिए तो आके मुझे बता देना क्योंकि भाई मुझे अच्छा लगा कि मेरे ट्रिक कर रहा है और इस वीडियो को लाइ हो चलने को सब्सक्राइब कर दो आपका भाई सिरी का ट्रिक लाता रहता है सो गाइस मिलता हो नेक्स वीडियों में तिल देन टाटा बाई-बाई-बाई-बाई-ई-उपीच आउड अपना ख्याल रखना और अपने घरवालों का भी ख्याल रखना